कोटा शहर की कुनाडी पुलिस ने ओनलाइन ठगी करने वाली अंतरराज गेंग का परदाफास करते हुए पांच लोगों को गिरिपतार किया है जिनोंने लोगों से रुपे दोगुने करने का लालस देकर करोडो रुपे की ओनलाइन ठगी की है ASP सराचोधने ने जानकरी देते हुए बताया कि ओनलाइन ठगी की लगातार मिल रही सिकायदों पर एक टीम का गठन किया गया जिसने तरकनी के अनुसंदान के बाद अंतरराजी गेंग पकड़ी इस ठगी के मामले में पुलिस ने सलमान खान, दीपक नायक, अनुरुद धि देते हैं, इसके बाद वो मैक्सिंग एप के जरिये टास्क देकर डबल रुपे करने का जासा देकर लाखों रुपे इन्वेस्ट करवाते हैं, कुनारी निवासी एक वेक्ति से भी इसी तरह की ठगी करके बदमाशों ने 6,4,280 रुपे ट्रांस्फर करवा लिए, इसी त 5,000 करोड रुपे से अधिक ओनलाइन ठगी से इनकार नहीं किया जा सकता, पुलिस ने बताया कि आरोपि दीपक नायक के खिलाब विभिन राजियों में 241 सिकायते दर्ज है, महीं सलमान खान के खिलाब 151 और राजा एयर के खिलाब 5 सिकायते दर्ज है, इनसे लगातार मा प्राइंक अकाउंट ऑल्रीडी खुले हुए थे, उनको अपने प्रलोवन में लिया और उनसे कहा कि हम विभिन प्रकार की कंपनी खुलेंगे और ट्रांजेक्शन आपके अकाउंट के माध्यम से करेंगे, और इसमें एक प्रक्रिया होगी, दो-तीन महने चलेगी, उसमें अपना अकाउंट नंबर इन फ्रॉडस्टर्स के हवाले कर दिया, बदले में उनको किसी को पचास रुपए का इनाम सो रुपए का जो भी था कि यह आपका पारितोशिक है, रिवार्ड है, यह धनराशी मिल गई, इसमेंट करो, आपका हम ड्योड़ा करेंगे, डबल करें अभी तक जो अन रिकॉर्ड तमाम जो हमारे पास महजूद है, जो इन फ्रॉडस्टर से में प्राप्ट हुआ है, हमारा ऐसा मानना है, लगबख ट्रांजेक्शन तो पांच हजार करोड के हैं, लेकिन पर्थम दृष्टिया जो अभी तक का नुसंदान हुआ है, डेड़ हुए लोग है, सल्मान खान, दीपक नायक, अनुरुद्यादव, राजा आईयर, गजेंदर मीना, यह अलग-अलग जगे के रहने वाले लोग हैं